हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Varun Chitra, StudyQuick पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप सबको पता है, मेरी ये सीरीज चल रही है लाइव मॉक की। आप सबकी डिमांड के ऊपर मैं लाइव मॉक लेकर आया हूँ, जिसके अंदर सारे टॉपिक्स मैं डिटेल में कवर कर रहा हूँ। तो इसके जस्ट पहले वाली जो वीडियो है उसके अंदर मैंने आपको क्लोज टेस्ट, एक हाई लेवल का क्लोज टेस्ट लिया है, ठीक है, उसको अच्छे से सॉल्व करना बताया है, क्या आपको अप्रोच रखनी है, और उसके साथ साथ मैंने आपको पार्ट ऑफ स्पीच, ठीक है, पार्ट्स ऑफ स्पीच भी पहचाना सिखाया है कि किस तरह से आप पार्ट ऑफ स्पीच पहचान सकते हैं कि वर्ब है, नाउन है, एडजेक्टिव है, क्या क्या चीज़ें हैं। तो वो वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी, तो एक बार आप वो वीडियो जाके देख के आ सकते हैं, ठीक है। अब इस वीडियो में जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है PARAJUMBLE, ये कई बार हमारे प्री में देखने को मिल जाता है, मेंस में देखने को मिल जाता है, इससे बहुत दिक्कत आती है इस तरह के अगर जो भी PARAJUMBLE आते हैं, जैसे पूछ लेता है फर्स्ट कौन सा है, सेकंड कौन सा है, थर्ड कौन सा है, ठीक है, तो ये कई बार हमारे से गलत हो जाता है, इसमें एक्यूरेसी नहीं आ पाती है। मैं आपको बता दूं, मैं जब भी PARAJUMBLE करता हूं तो मेरी पॉसिबिलिटी रहती है कि मैं हंड्रेड परसेंट PARAJUMBLE सही करता हूं। पहले मेरे से PARAJUMBLE सही नहीं होते थे, बट मैंने ये चीज़ें सीखी, ये चीज़ें अप्लाई करी, ये चीज़ें ऑब्जर्व करी, बहुत ही डीपली एनालाइज करके ये PARAJUMBLE आज आपके सामने मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो एक कॉपी पेन ले लीजिए और मेरे साथ जो जो चीज़ मैं बता रहा हूँ उसको नोट डाउन करो और उसको याद करने की कोशिश करो, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं PARAJUMBLE. सबसे पहले PARAJUMBLE में अपन फर्स्ट सेंटेंस से पढ़ना स्टार्ट करेंगे। देखिए किस तरह से मैं पढ़ूंगा और कैसे मैं एलिमिनेट करूंगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ कितने सेंटेंस चाहिए मेरे को, ठीक है। यहाँ नहीं, मैं यहाँ लिख लेता हूँ। मेरे को चाहिए यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः, छः सेंटेंस चाहिए, बट इन्होंने ई ऑलरेडी हमारे को फिक्स कर दिया, ई हमारा पाँच पे होगा, तो मैंने ई यहाँ पे लिख लिया। अब हमारे को टोटल पाँच यहाँ पे PARAJUMBLE को जमाना है। तो मैंने पढ़ना स्टार्ट करा द पॉलिसी। अब देखिए जैसे ही आपने द पॉलिसी पढ़ा, आपको आगे नहीं पढ़ना है। क्यों नहीं पढ़ना है उसके पीछे जो रीजन बता रहा हूँ, जरा कॉपी पेन लो और लिख लो। जैसे ही आपके सामने द आ जाए, ठीक है, आप देखो ये आर्टिकल का एक रूल है, आर्टिकल का ग्रामर का रूल है, बिल्कुल बेसिक सा रूल है, आराम से कॉपी पे अच्छे से लिख लो। आर्टिकल दा आ जाए और आ आ जाए या एन आ जाए, ठीक है, इसके ऊपर बहुत सी चीजें टिकी हुई है इंग्लिश के अंदर। तो देखो ये होते हैं आर्टिकल, इसका मतलब होता है ये होता है आपका डेफिनेट आर्टिकल, ठीक है, ये आपका हो जाएगा एक डेफिनेट आर्टिकल, ये हो जाएगा आपका इनडेफिनेट आर्टिकल। अब इसका मतलब क्या है, ठीक है, इसका मतलब क्या है डेफिनेट और इनडेफिनेट का। देखो दा आप जब भी लगाएंगे, दा आप जब भी लगाएंगे जब उस चीज की पहले बात हो चुकी होगी। कोई भी चीज अगर आप नहीं लाते हैं या नहीं बताते हैं स्टार्टिंग में, तो आपके, आप उसके साथ दा आर्टिकल नहीं लगा सकते इन जनरल। आपको या तो आ लगाना पड़ेगा, अगर वो नॉन वोवल है तो आपको आ लगाना पड़ेगा, अगर वो वोवल है तो आपको एन लगाना पड़ेगा। क्लियर है? सबसे पहले आप ये डेफिनेट और इनडेफिनेट का मतलब क्लियर कर लो। डेफिनेट वो होगा जिसके बारे में आप बात कर चुके होगे, उसके बारे में आप वापस बता रहे हैं तो आप आर्टिकल दा लगाएंगे। पहले आपको या तो उसको इंट्रोडक्शन आ से करना पड़ेगा या एन से करना पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए इसको अच्छे से समझाने के लिए मैं दो सेंटेंस आपके सामने लिख रहा हूं जिससे आपको ये भी डाउट क्लियर हो जाएगा। जैसे मैंने लिखा लेट्स।
रीड, ठीक है, मैंने लिखा लेट्स रीड द बुक, एक तो मैंने ये लिखा लेट्स रीड द बुक, यहाँ पे आर्टिकल दा लगा है। एक मैंने लिखा लेट्स रीड आ बुक, ठीक है। अब देखिए ये नॉन वोवल था तो मुझे आर्टिकल आ लगाना पड़ा। अब इन दोनों में फर्क क्या है, देखिए लेट्स रीड द बुक ये सेंटेंस मैं पहले नहीं लिख सकता। क्यों नहीं लिख सकता? क्योंकि यहाँ पे मैंने इस बुक को डेफिनेट कर दिया, आपको यही वाली बुक पढ़नी है, कौन सी बुक पढ़नी है उसके बारे में मैंने पहले आपको यहाँ पे बता रखा होगा। जैसे आपको जो सी भी टॉपिक की बुक पढ़नी है उसका मैंने आपको टॉपिक पहले बताया होगा, उसके बाद ही मैंने यहाँ पे दा बुक लगाया होगा, नहीं तो मुझे आ बुक लगाना पड़ता। अगर मैं कोई भी यहाँ पे बुक का नाम नहीं बताता, मैं सेंटेंस को इससे आराम से स्टार्ट कर सकता हूँ। मैं बोल सकता हूँ लेट्स रीड अ बुक, आपको एक बुक पढ़नी चाहिए। और यहाँ पे मेरा कहने का मतलब ये है आपको यही वाली बुक पढ़नी चाहिए, आपको ये वाली बुक जरूर पढ़नी चाहिए। इस तरह से मेरा सेंटेंस फ्रेम होगा। तो कोई भी चीज अगर आप पहले लिख रहे हैं, कोई भी पॉलिसी अगर आप लिख रहे हैं तो आप दा पॉलिसी नहीं लिखेंगे, पहले बताओ कि कौन सी पॉलिसी है या इसका इंट्रोडक्शन करो आ पॉलिसी करके, आ पॉलिसी करके आप इसका इंट्रोडक्शन करेंगे तभी आप दा पॉलिसी उसका यूज कर सकते हैं। तो फर्स्ट हमारा नहीं हो सकता, क्लियर है। पहले मैं इसको यहाँ पे क्लियर, क्लियर कर देता हूँ पूरी इनको, ठीक है। तो फर्स्ट हमारा नहीं हो सकता, हमने यहाँ पे लिख लिया था एक दो तीन चार पाँच छः, पांचवा अपना ई है, ठीक है। तो फर्स्ट हमारा ए नहीं आ सकता, मैंने कट कर दिया। पहले मैं फर्स्ट सेंटेंस ढूंढूंगा, फर्स्ट सेंटेंस बहुत ही ईजी होता है ढूंढना। आगे पढ़ा द डॉक्यूमेंट, वही बात आ गई। देखिए जो मैं रूल्स बता रहा हूँ ना वो आपको हर मॉक में हर जगह देखने को मिलेंगे। जो जो चीजें मैं बता रहा हूँ आप नोट डाउन करिए। यहाँ पे द डॉक्यूमेंट आ गया तो ये द भी हम नहीं लिख सकते सीधा, पहले बताओ भाई कौन सा डॉक्यूमेंट, किस डॉक्यूमेंट की बात हो रही है, तो बी भी हमारा नहीं आएगा। दिस स्टेटमेंट, अब देखिए दिस से भी बता देता हूँ, दिस होता है एक प्रोनाउन, दिस का मतलब ये है, ये है स्टेटमेंट, कौन सी आपने पहले बताई नहीं स्टेटमेंट, तो ये भी हमारा स्टार्टिंग सेंटेंस नहीं हो सकता। कौन सी स्टेटमेंट है पहले आप स्टेटमेंट बताओ, फिर हम लिखेंगे इस स्टेटमेंट से पता लगता है, उसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। Option number D, as per the Jammu sorry as per the JK information technology या Jammu and Kashmir information technology IT policy 2020। अब देखिए एक चीज और जरा कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए, जहां कभी भी फुल फॉर्म लिखी होगी, किसी भी चीज की फुल फॉर्म लिखी होगी और उसके साथ में वो अक्सर क्या करते हैं शॉर्ट फॉर्म भी लिख देते हैं। जैसे यहाँ पे आईटी लिखा हुआ है और आईटी की यहाँ पे फुल फॉर्म लिखी हुई है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। तो आपको क्या करना है, जब कभी भी आपको फुल फॉर्म दिखे किसी भी चीज़ की, भाई फुल फॉर्म लिखी हुई है अच्छे से खोल के लिखा हुआ है उसको, तो वो आपका जनरली फर्स्ट सेंटेंस बन जाता है। वो आपका फर्स्ट सेंटेंस हमेशा बन सकता है अगर आपने देखा कि यहाँ पे फुल फॉर्म को अच्छे से बताया गया है या उसका इंट्रोडक्शन दिया गया है। देखिए यहाँ से as per the Jammu and Kashmir information technology IT policy की बात हो रही है, क्लियर है। तो मैं यहाँ पर कह सकता हूँ एक बार को, बट आगे पढ़ लेना बहुत जरूरी है, तो मैं एक बार आगे पढ़ लेता हूँ।
तो मैंने देखा the Jammu and Kashmir administration highlighted. अब आप कहेंगे यहाँ पे भी फुल फॉर्म लिखी हुई है the Jammu and Kashmir, but इसलिए इन्होंने यहाँ पे हमारे को ई ऑप्शन को कह दिया कि आप फिफ्थ ऑप्शन पिक कर दो, मतलब फिक्स कर दो, नहीं तो हम ई को भी पहले ले सकते थे। अगर मान लो ई फिक्स नहीं होता तो मे भी पॉसिबिलिटी बन सकती थी ई भी पहले आ जाए, बट यहाँ पे ई ने इसको बोल दिया ना पांच पे, तो इसको पांच पे रहने दो। आगे बढ़ते हैं, the specialist of these park. अब देखिए the specialities of these park, कौन से पार्क, पार्क के बारे में बताया नहीं बताया, तो ये भी हमारा फर्स्ट सेंटेंस नहीं हो सकता। तो सबसे पहले मैं सीधा जाऊंगा और यहाँ पे D option, option number D यहाँ पर मैं as a sentence first mark कर दूंगा। क्लियर है, सब कुछ मिटाने जा रहा हूँ, ठीक है। एक, अब मैं यहाँ लिख लेता हूँ जो मिटाने की जरूरत नहीं पड़े, एक दो तीन चार पाँच और छः, पांचवा अपना ई है, पहला हमने ढूंढ लिया, डी आ गया। बहुत ही ध्यान से एकदम डीपली आपको एक एक की पॉइंट्स बताते जा रहा हूँ क्या पैराजम्बल में यूज करते हैं पर, ठीक है। तो डी आ गया पहला, ये रहा डी। अब डी को एक बार पढ़ना बहुत जरूरी है, पूरा पढ़ लो। क्या बोल रहा है, as per the Jammu and Kashmir information technology policy 2020, the administration is offering an incentives to IT companies to operate in three shift and to facilitate women working during the night. ये कह रहा है कुछ ऐसा, आपको पूरा हिंदी नहीं करनी है, आप अंग्रेज नहीं है, आपको सिर्फ सेंस समझना है। क्या बोल रहा है, एक IT company है, उन्होंने कहा है कि जो भी थ्री शिफ्ट में करेंगे और वुमेन करेंगी नाइट में, तो उनको आपको इंसेंटिव देने पड़ेंगे। इतनी सी बात हुई है। अब देखिए जब आप इस पूरे को पढ़ रहे थे तो ये पॉलिसी वर्ड आया था, क्या आया था, ये रहा पॉलिसी वर्ड। अब देखिए यहाँ पे पॉलिसी का इंट्रोडक्शन हो गया, ये पॉलिसी है। तो इसके बाद आप जैसे आपने डी मार्क कर लिया, डी मार्क कर लिया, तो इसके बाद इस पॉलिसी की बात कहाँ हो रही है। हमेशा हर एक, जैसे आपने कोई भी सेंटेंस यहाँ पे पिक कर लिया ना, तो उसमें से की की पॉइंट उठा लो, की पॉइंट उठा लो, कीवर्ड उठा लो। कीवर्ड कहना आसान रहेगा, तो आप उसमें से कीवर्ड उठा लो। यहाँ पे मुझे कीवर्ड पॉलिसी लगा। अब देखो इससे रिलेटेड बात कहाँ कही गई है, तो इससे रिलेटेड बात ऑप्शन नंबर ए में कही गई है। क्या कही गई है ए में, the policy. ये जो पॉलिसी है ये क्या करती है, सेज क्या बोला है, facilitation of this will be enabled by 50% of plug and play premises in designated areas being reserved for women. Clear है, इस पॉलिसी के बारे में कुछ इन्होंने डीपली बातें बता दी, तो मैं यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी के जस्ट बाद ए लिख सकता हूँ, क्योंकि इस पॉलिसी की बात ए में हो रही है। यहाँ तक सबको क्लियर है, तो मैं डी के बाद यहाँ पे ए लिख सकता हूँ। ओके, मैंने लिख दिया। अब, अब अपन चलते हैं इसके रिलेटेड और क्या चीजें कही गई हैं। एक बार मैं इसको यहाँ पे से रब कर देता हूँ, ठीक है। अब देखो हमने डी और ए चुन लिया, अब बचा हमारे पास बी, सी और ई, ठीक है। अब एक काम करो, जैसे आपको दो पेयर मिल गए, आपका दो तो आप काट दो, ये दो आपको नहीं पढ़ने हैं अब, ठीक है। अब देखिए अब आपने क्या पढ़ा, अब आप यहाँ पे पढ़ रहे हैं the document. कौन सा डॉक्यूमेंट अभी हो सकता है आपको क्लियर नहीं हो, कोई बात नहीं, उसको छोड़ दो। देखो जरूरी नहीं है कि आपको ऐसे ही चलना है, पहले एक ढूंढना है, फिर दो ढूंढना है, फिर तीन ढूंढना है, फिर चार, ऐसा जरूरी नहीं है। आपको दो मिल गए आप छोड़ दो। आपको लग रहा है कि बी यहाँ पे इसके बाद नहीं फिट हो सकता तो मत करो।
This statement, यहाँ पे कोई स्टेटमेंट कही गई क्या? यहाँ पे कोई भी स्टेटमेंट नहीं कही गई है, यहाँ पे पॉलिसी के बारे में बताया गया, तो ये भी हमारा नहीं हो सकता भाई, दोनों नहीं हो सकते हमारे, हमारे माइंड में क्लियर हो गया कि भाई ये दोनों एक के बाद, मतलब ये दोनों इसके बाद नहीं आ रहे, ऐसा हमारे को लग रहा है, ठीक है। ये भी काट दिया मैंने। अब, अब हमने यहाँ पर एफ पढ़ा, ठीक है, एफ जैसे ही मैंने पढ़ा तो यहाँ पे लिखा है the speciality, the specialities of these two parks. अब देखो कहीं भी पार्क की बात करी गई होगी तो देखो मैंने ऑप्शन नंबर बी को पढ़ा तो यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे जरा ध्यान से पढ़ना, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है, कहाँ पे लिखा है, मैंने पढ़ा था, हाँ, दैट टू IT parks. देखो टू IT parks यहाँ मिल गया और उससे रिलेटेड बात यहाँ मिल गई। पहले IT park बताएंगे कितने हैं टू, फिर ही तो बताएंगे these two parks, ये जो पार्क्स हैं दोनों इसके बारे में तो बताएंगे। तो मैं ऐसा कह सकता हूँ बी आएगा, बी के बाद मुझे एफ जरा सा उसके जस्ट बाद एफ डालना ही पड़ेगा, क्लियर है। अब देखो जैसे इन्होंने यहाँ पे ई कंफर्म कर दिया तो देखो बी और एफ आप यहाँ तो लिख नहीं सकते क्योंकि सेंटेंस ही छह हैं, तो कंफर्म हो जाता है बी और एफ आपका यहीं आएगा। अब जो बचा हुआ वो सी यहीं आएगा। ये अब देखिए ये आपका बन चुका है कंप्लीट पैराजम्बल। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, अप्रोच अच्छी लगी, कुछ आपको सीखने को मिला तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दें। आपके लाइक से मुझे मोटिवेट करते हैं इस तरह की और वीडियोस बनाने के लिए, ठीक है। अब मैं आपको कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ें बताने जा रहा हूँ जो आपको नोट डाउन करनी है। देखिए आपको पता है नाउन के अकॉर्डिंग ही हम प्रोनाउन को लगाते हैं, ठीक है। तो जब आपके पास नाउन होगा तभी आप प्रोनाउन लगा पाएंगे। तो कभी भी अगर आप फर्स्ट सेंटेंस मार्क कर रहे हैं या किसी भी पैराजम्बल की आप स्टार्टिंग कर रहे हैं तो उसके अंदर प्रोनाउन नहीं होना चाहिए, ठीक है, प्रोनाउन नहीं होना चाहिए। प्रोनाउन मतलब हो गया जैसे आपके सामने दिस नहीं होना चाहिए, दीज नहीं होना चाहिए जैसा हमने अभी देखा, ठीक है, ही नहीं होना चाहिए, शी नहीं होना चाहिए, इस तरह के आपको प्रोनाउन नहीं मिलने चाहिए अगर आप कोई भी फर्स्ट तरह फर्स्ट सेंटेंस उसमें मार्क कर रहे हैं तो। दूसरा, दूसरा क्या होता है कि आप क्या करो, डेली दो से तीन पैराजम्बल के किसी भी वेबसाइट से जहां से आपको फ्री मिलते हैं, ठीक है, आप parajumbles उठाइए और पैराजम्बल को ट्राई करिए। अब आप क्या करिए, पहले उसमें फर्स्ट सेंटेंस ढूंढो, सबसे पहला काम करो फर्स्ट सेंटेंस जब तक आप करो तो पूरा ही एक बार पूरा पैराजम्बल करो। देखिए मैंने कैसे अपना, मैंने कैसे अपना पैराजम्बल स्ट्रॉन्ग करा, मैं आपको एक बार ये थोड़ा मिटा के क्लियर कर देता हूँ। देखिए पहले मेरे पैराजम्बल बहुत गलत होते बट मैंने इसमें वर्क करा, मैं डेली दो से तीन पैराजम्बल करता था। अब मैं क्या करता था, मान लो पांच क्वेश्चन आए, ठीक है, तो मैं पहले देखता था कि मैं पहला लगाना, फर्स्ट लगाना सीख जाऊं जो मेरा हंड्रेड परसेंट सही जाए। मेरे गलत होते थे इसमें, मेरे दो से तीन गलत हो जाते, कभी कभी एक ही सही होता था, चार गलत हो गए। बट मैंने पहले कॉन्फिडेंस बनाया, मैं एक एक स्टेप करके आगे बढ़ता हूँ। पहले मैंने कॉन्फिडेंस बनाया कि मैं फर्स्ट सेंटेंस अच्छे से लगाने लग जाऊँ। तो एक टाइम ऐसा आया कि मैं जो भी पैराजम्बल देता था मेरा फर्स्ट हमेशा सही जाता था, ठीक है, भले ही और सही जाए नहीं जाए। तो फर्स्ट से फिर मैं गया सीधा सेकंड पे। अब मैं सेकंड पे गया, मैंने कहा भाई फर्स्ट में ऐसा कौन सा कीवर्ड पकड़े जो मुझे सेकंड मिल जाए और लास्ट सेंटेंस मिल जाए। लास्ट होता है कंक्लूजन, ठीक है। लास्ट आपका होता है कंक्लूजन, कंक्लूजन सेंटेंस, तो उसके अंदर क्या होता है, हेंस भी होता है कई बार, कई बार होता है देयरफॉर भी होता है, बट ऐसा जरूरी नहीं है कि हर बार लास्ट में हेंस हो या देयरफॉर हो। बट मैं थोड़ा बहुत, अगर आप जैसे रोज प्रैक्टिस करेंगे ना PARAJUMBLE की, तो आपके मन में पिक्चर्स क्लियर होने लगेंगी, इमेज बनेगी कि किस तरह से हमारे को सोल्व करना है। जैसे कि अभी आपको पता लगा कीवर्ड्स कैसे ढूंढते हैं, अब आप इस माइंडसेट के साथ जब भी PARAJUMBLE करेंगे तो आपको कीवर्ड्स अपने आप दिखने लगेंगे जो कि पहले नहीं दिखते थे। अब आपने कहीं टीचर्स को देखा होगा, वो आते हैं बहुत से चीजें लिखवा जाते हैं, जैसे प्रोनाउन लिखवा जाएंगे, ठीक है, कंजंक्शन लिखवा जाएंगे, ऐसे कर करके लिखवा जाएंगे। बट उन सब चीज़ों का यूज जब होता है जब आपको बहुत ही अच्छी नॉलेज हो इन सब चीज़ों की। अगर आपको नॉलेज नहीं है तो आपको कीवर्ड्स पकड़ने पड़ेंगे। आपने कई बार सुना होगा कि जिनको ग्रामर नहीं आती है वो भी बहुत अच्छे से PARAJUMBLE कर लेते हैं, तो वो कीवर्ड्स पकड़ते हैं, फ्लो पकड़ लेते हैं PARAJUMBLE का, इसलिए वो बहुत ही आराम से PARAJUMBLE कर पाते हैं। तो मेरी रिक्वेस्ट यही रहेगी आप सबसे कि आप डेली प्रैक्टिस करिए PARAJUMBLE की, और खुद से पहले पैरा सेंटेंस हंड्रेड परसेंट सही करने की कोशिश करिए, उसके बाद सेकंड पे आइए, उसके बाद थर्ड मिलता है तो थर्ड पे आइए, नहीं तो आप पेयर में भी काम कर सकते हैं, ऐसे पेयर बनाने लग जाओ। अगर आपने एक पेयर ये ढूंढ लिया, दूसरा पेयर मान लो आपको ई ए मिल गया, इस तरह से पेयर जोड़ के भी आप बहुत अच्छे से आंसर कर सकते हैं। अगर बाई चांस आपका गलत भी हो गया तो आपके एक साथ दो गलत नहीं होंगे, आपका पेयर सही है तो आपके कम से कम दो, दो आंसर तो आपके सही होंगे, ठीक है। तो इस तरह से अगर आप करेंगे PARAJUMBLE को इस अप्रोच से तो आपका बहुत अच्छा लगेगा, ठीक है। तो मिलते हैं इसी तरह की नेक्स्ट वीडियो के साथ। ये था मेरा सेकंड टॉपिक PARAJUMBLE। अब नेक्स्ट टॉपिक पे वीडियो बहुत ही जल्दी बनाऊंगा, मैं पूरा का पूरा मॉक कवर करने जा रहा हूं इसके अंदर, तो जुड़े रहिएगा, हर एक वीडियो देखिएगा। अगर आपको कुछ अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए thank you.